हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11 Master. तो अभी हम बात करने वाले हैं the hundred man में होने वाले आज के मुकाबले की। लंदन स्पिरिट और सदर्न ब्रेव के बीच में मुकाबला होने वाला है और लंदन स्पिरिट अपने तीन मुकाबले खेल कर रही है, उसमें से एक मुकाबला रद्द हुआ है, अपने दोनों के दोनों मुकाबले हार कर आई है। सदर्न ब्रेव तीन मुकाबले अपने कंप्लीट कर कर आई है, उसमें से एक मुकाबला जीत कर आई है, अपना पिछला वाला ही मुकाबला जीत कर आई है और अपने लगातार दो मुकाबले जो स्टार्टिंग के दो मुकाबले थे वो हार कर आए। वहाँ पर ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं, नहीं रही है, बट पिछले मुकाबले में बढ़िया परफॉर्मेंस रही है, वहाँ पर आपको कमबैक करती हुई दिखी है सदर्न ब्रेव की टीम। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लंदन स्पिरिट और सदर्न ब्रेव के बीच में पंद्रहवां मुकाबला लॉर्ड्स लंदन में आपको ये साढ़े दस बजे लाइव देखने को मिलेगा। फैन कोड पर आप इस मैच को लाइव देख सकते हो। और अगर आप देखो तो पहला मुकाबला हो, होने वाला है जो ये टीम एक दूसरे के खिलाफ भिड़ेंगी। एट पोजीशन पर है अभी तक के लिए लंदन स्पिरिट की टीम, क्योंकि तीनों के तीनों मुकाबले अपने, एक मुकाबला इनका रद्द हुआ, दो मुकाबले अपने हार कर आए। सदर्न ब्रेव की अगर आप बात करो सेवन पोजीशन पर है, तीन मुकाबलों में से सिर्फ और सिर्फ एक मुकाबला जीत कर आए हैं और अपने लगातार दो मुकाबले हार कर आए हैं। pitch report की अगर आप बात करो, यहाँ पर जो है ना भैया बैट्समैन भी इंटरेस्टेड है और बॉलर्स भी इंटरेस्टेड हैं इस पिच के ऊपर। मैं आपको बताऊंगा पहले मुकाबले में क्या हुआ, दूसरे मुकाबले में क्या हुआ। दो मुकाबले हो चुके हैं इस पिच के ऊपर अभी तक और स्पिनर का इतना दबदबा रहा है ना इस पिच के ऊपर कि मज़ा ही आ गया पहले मुकाबले में। अब अगर हम चलो बात ही कर लेते हैं सीधी सीधी ओवल इनविंसिबल की अगर हम बात करें, पहला मुकाबला खेला 145 रन करे पहले बैटिंग करते हुए और जीती है ये टीम। डिफेंड कर पा रहे हो यहाँ पर आप रन आराम से, तो टीम्स आराम से डिफेंड कर पा रही हैं। जो सी भी टीम यहाँ पर टॉस जीतेगी वो यहाँ पर पहले बैटिंग लेने का ही निर्णय लेगी। जेसन रॉय की 20 रन की पारी रही, फिर उसके सैम बिलिंग की 49 रन की पाँचवें नंबर पर आकर पारी रही और टॉम कुरान की 29 रन की पारी रही। तो तीन प्लेयर जिन्होंने परफॉर्म करा पहले मुकाबले में, बीस run Jason Roy, Sam Billings 49 और टॉम कुरान यहाँ पर उनतीस रन की पारी। अब एक चीज़ देखो, सैम कुरान यहाँ पर दो विकेट सेकंड इनिंग में बॉलिंग करवाकर दो विकेट, सुनील नारायण एक विकेट सेकंड इनिंग में बॉलिंग करवाकर, एन साउदर एक दो विकेट सेकंड इनिंग में बॉलिंग करवाकर, तो चार विकेट आपको मिली किसको, फास्ट बॉलर्स को आठ ड्रॉप है। और यहाँ पर टॉम कुरान ने फास्ट बॉलिंग में विकेट चटकाई और सैम कुरान ने, तो चार विकेट मिली फास्ट बॉलर्स को सेकंड इनिंग में और तीन विकेट मिली स्पिनर्स को सेकंड इनिंग में। अब एक चीज़ आप देखो, जब मैनचेस्टर सेकंड इनिंग में बैटिंग करने आई तो वहाँ पर कॉलिन मनरो चौथे नंबर का प्लेयर छब्बीस रन की पारी, कार्लोस ब्रेथवेट थर्टी सेवन रन की पारी और उसके बाद अगर आप देखो हैरिसन की तेईस रन की पारी। तो ओपनर्स इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर रहे हैं सेकंड इनिंग में। कौन से प्लेयर्स, नीचे वाले प्लेयर्स आपको चौथे पांचवें छठे सातवें नंबर तक के प्लेयर्स आपको बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जा रहे हैं। और एक चीज़ अगर आप देखो, पाँच विकेट चटकाई। फास्ट बॉलर्स ने पहले बॉलिंग करते हुए फ्रेड क्लासन और एस फिन जो दो फास्ट बॉलर्स थे इनके पास, दो विकेट एक प्लेयर ने और तीन विकेट एक प्लेयर ने। बट एक चीज़ और देखो तो भैया स्पिनर्स ने भी बढ़िया परफॉर्म करा। टी हार्टले स्पिनर दो विकेट और उसके बाद एम पार्कसन स्पिनर एक विकेट इसने चटकाई। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही। तो स्पिनर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब अगर आप देखो पहले मुकाबले में भी आपको क्या देखने को मिला कि ओपनर ने बढ़िया परफॉर्म करा। दूसरा मुकाबला जो हुआ ट्रेंट रॉकेट का, एक नंबर पर जो डार्सी शॉट खेल रहा है सिक्सटी नाइन रन की पारी और यहाँ पर हेल्स के इक्कीस रन की पारी। और स्पिनर्स देख लो भैया, एम कार्टर ने तीन विकेट चटकाई, दो विकेट चटकाई रशीद खान ने, तो दूसरी इनिंग के स्पिनर्स तो पक्का ही रखने हैं। और फिर सिमित पटेल आपके पास तीन विकेट, मीडियम फास्ट बॉलर ने तीन विकेट चटकाई है। यहाँ पर Sam Curran medium fast bowler ने विकेट चटकाई है। अब अगर आप देखोगे तो आज trophy fast bowler, pure fast bowler और यहाँ पर कुरैन भी फास्ट बॉलर है। बट सेकंड इनिंग में भी आपके लिए पिच स्लो हो रही है लंदन के पिच, स्पिनर्स बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं प्लस साथ में स्लो फास्ट बॉलर्स आपके लिए बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। अब अगर आप लंदन स्पिरिट की बात करो, सेकंड इनिंग पहले मुकाबले में भी सातवें नंबर का प्लेयर बढ़िया परफॉर्म आपको कर कर देकर गया और दूसरे मुकाबले में पच्चीस रन की पारी। तो ओपनर सेकंड इनिंग के तो चल ही नहीं रहे हैं, सबसे पहली बात तो ये। सेकंड इनिंग में आपके लिए क्या है कि भैया स्पिनर्स बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं, एम कार्टर और रशीद खान। अब अगर आप देखो पहली इनिंग में किस किस प्लेयर ने विकेट चटकाई थी भैया, इनके लिए पहली इनिंग में जो प्लेयर्स थे जिन्हें विकेट चटकाई वो थे प्योर स्पिनर्स। स्पिनर्स ना बहुत बढ़िया परफॉर्म करा, फास्ट बॉलर्स इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं करा है। अब आप सीधा सीधा फास्ट बॉलर को बिल्कुल भी पिक्चर से नहीं निकाल सकते क्योंकि लंदन के पिच है, फास्ट बॉलर को परचेज लाकर देगी ही देगी। पर अगर आप कहीं पर रिस्की टीम बना रहे हो तो वहाँ पर आप स्पिनर्स रख सकते हो और स्लो फास्ट बॉलर्स रख सकते हो, मतलब medium fast bowlers, pure fast bowlers नहीं, वो चीज़ आपको देखकर चलनी है। लंदन स्पिरिट की अगर हम बात करें, एडम आपके पास है, जॉश इंग्लिस, उसके बाद मोहम्मद नबी आपके पास है, जो डेनली, इयन मॉर्गन, रवि बोपारा, आरवेन डुसैन, आप आरवेन मर्व्यू आपके पास है, Chris Morris, Mohammad Amir, Blake Lewin आपके पास है और यहाँ पर मेंशन क्रेन आपके पास है। ये प्लेइंग इलेवन लेने वाली है। उसके बाद अगर आप देखो यहाँ पर एडम ओपन कर रहा है, बट कब खेलना है, कब हमें ओपनर लेना है, जब ये टीम पहले बैटिंग करती है तो पहले बैटिंग करने का ओपनर आपका होना चाहिए। तो उस हिसाब से यहाँ पर जो मेन ओपनर मेरे हिसाब से रहेगा ना वो रहेगा भैया जॉश इंग्लिस। जॉश इंग्लिस के साथ मोहम्मद नबी को हम रख कर लेकर जाएंगे, बहुत बढ़िया पिक। उसके बाद अगर आप देखो तो यहाँ पर जो डेनली तीन रन इसने करे, यहाँ पर जो हमारे पास इयन मॉर्गन के अठारह रन की पारी रही, आरवेन मर्व्यू पिछले मुकाबले में इस पिच के ऊपर ही पच्चीस रन की पारी खेल कर आया सातवें सातवें नंबर पर। यही चीज़ आपको देखकर चलनी है कि भैया लंदन ने अपनी पिच के ऊपर पिछला मुकाबला हार कर आए हैं और डिफेंड करे हैं सामने वाली टीम ने रन्स लंदन की पिच के ऊपर, तो आराम से आप इस चीज़ को देख सकते हो। पिछले मुकाबले में इसकी टीम में से भैया किसी भी फास्ट बॉलर्स ने विकेट नहीं चटकाई। मेन बात ये, जो विकेट चटकी वो चटकी भैया सिर्फ और सिर्फ स्पिनर की तरफ से, तो उस हिसाब से आपको देखकर चलना है। मोहम्मद आमिर चार ओवर में एक भी विकेट नहीं, स्टार्टिंग और डेथ में आकर बॉलिंग करवाई। मोहम्मद नबी चार ओवर में दो विकेट, स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवाई। मरव्यू चार ओवर में एक विकेट। उसके बाद अगर आप देखो एम करेन चार ओवर में एक विकेट।
यहाँ पर आपके पास जो है वो है क्रिस वुड, चार ओवर में इसने एक भी विकेट नहीं चटकाई, डेथ में आकर बॉलिंग करवाई। लंदन की अगर आप बात करो, नीचे आपको हर एक प्लेयर के stats देखने को मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के कुछ मुकाबले जैक क्राउली खेला, मतलब दूसरे मुकाबले तक भी अवेलेबल था, बट दूसरा मुकाबला इनका रद्द हो गया था। उसके बाद तो ये जा चुका है, कहाँ जा चुका है आपको ही पता है, ये चला गया भैया इंडिया के खिलाफ खेलना भी तो है, प्लेयर्स भी तो चाहिए, नहीं तो वहीं पर ये चला गया। नीचे आपको हर एक प्लेयर के stats देखने को मिल जाएंगे। सदर्न ब्रेव, क्विंटन डिकॉक आपके पास हैं, फिर James Vince, Devon Conway, Alex Davis, Ross Whitley, Colin de Grandhomme, Chris Jordan आपके पास है, लियम डॉसन, जी ग्रेटन आपके पास है, उसके टी मिल्स और जे लिंटन। अब लिंटन यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है और उसके बाद यहाँ पर ग्रेटन भी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है इस मुकाबले में, तो देख कर चलना आप कौन से प्लेयर्स ट्राई करने वाले कौन से नहीं। अब मेरे हिसाब से तो भैया ये वाली टीम पहले बैटिंग कर जाए ना तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि यहाँ पर फिर आप ना ड्रॉप करने में डरोगे बहुत ज़्यादा, क्योंकि इनके प्लेयर्स बहुत बढ़िया हैं। अब इस मुकाबले में ना आर विटले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आर विटले तो मैं ड्रॉप करने वाला नहीं हूँ। ऊपर के प्लेयर देखना कौन से आप ट्राई करोगे ड्रॉप करने के लिए, क्विंटन डिकॉक, जेम्स विंस और यहाँ पर डेवन कॉनवे, इनमें से कोई ना कोई एक प्लेयर आपको ड्रॉप करना पड़ेगा। डेवन कॉनवे तेईस चौंतीस रन की पारी, लगातार दो मुकाबलों में बढ़िया परफॉर्मेंस। जेम्स विंस चालीस और साठ, और उसके बाद अगर आप देखो क्विंटन डिकॉक भी इंपॉर्टेंट है। अगर ये टीम पहले बैटिंग कर जाती है ना, फिर आपको ये तीनों के तीनों प्लेयर्स रखने पड़ेंगे। चौथा प्लेयर आर विटले हो गया, पांचवा प्लेयर जो आपके पास होगा जो वो होगा जे लिंटन, फिर इनको आपको फेवर करना पड़ जाएगा मेरे हिसाब से। तो फिर आप सदर्न ब्रेव को ही फेवर करोगे अगर इनकी टीम पहले बैटिंग कर जाती है तो। अगर नहीं करती है ना पहले बैटिंग, फिर मैं यहाँ पर जो है शायद डेवन कॉनवे को ड्रॉप कर दूंगा या तो क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप कर दूंगा। तो उस हिसाब से आप देखकर चलना कौन से प्लेयर्स आप फेवर करने वाले हो और कौन से प्लेयर्स आपको फेवर करने चाहिए। मैं एक टीम आपको वैसी प्रोवाइड करवाऊंगा कि भैया जो आपको pitch report जो अभी तक दो मुकाबलों में हुआ है कि स्पिनर्स फेवरेबल पिच है तो बैट्समैन इतना बढ़िया नहीं कर पा रहे हैं, तो वैसी भी मैं आपको एक टीम प्रोवाइड करवाऊंगा। और टीम वैसे ही प्रोवाइड करवाऊंगा जो नॉर्मली बिना pitch report के, मतलब हम पिच को अगर ना ध्यान दें तो कौन कौन से प्लेयर्स बढ़िया हैं कौन कौन से नहीं और किन किन प्लेयर्स की कंसिस्टेंसी है वो भी आपको मैं बताऊँगा। जी ग्रेटन चार ओवर में एक भी विकेट नहीं, स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवाई। कॉलिन डी ग्रैंडहोम दो ओवर में एक भी विकेट नहीं, स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवाई। क्रिस जॉर्डन चार ओवर में एक भी विकेट नहीं, डेथ में आकर बॉलिंग करवाई। टी मिल्स चार ओवर में एक विकेट, डेथ में आकर। जे लिंटन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर दो विकेट, और लियम डॉसन ने पिछले मुकाबले में ओवर्स करवाए हैं। आज के मुकाबले में बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, पंद्रह बॉल्स पिछले मुकाबले में भी इस प्लेयर ने करवाई थी। अभी यहाँ पर हम टीम डिस्कस कर लेंगे, अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको telegram पर जुड़ना है। अब यहाँ पर अगर आप देखो क्विंटन डिकॉक और जे इंग्लिश, अब कौन सा प्लेयर आपको पिक करना है, रिस्क लोगे तो अगर जे इंग्लिश पहले इनिंग में बैटिंग करता है तो फिर जे इंग्लिश को पिक करना, क्विंटन डिकॉक ड्रॉप कर दो, बहुत बड़ा रिस्क है बट स्टिल रिस्क लो, अगर ले रहे हो तो फिर बढ़िया वाला रिस्क लो। क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप कर कर चलो। अगर मतलब वही वाली बात है, अगर L N S मतलब यहाँ पर जो हमारे पास लंदन स्पिरिट की टीम पहले बैटिंग करती है तो अलग अलग टीम्स बनेंगी भाई। ये मैं आपको पहले बता देता हूँ कि जोन सी भी टीम पहले बैटिंग करती है ना, उसको थोड़ा सा ज़्यादा फेवर करना, उसके छः प्लेयर्स होने चाहिए। सीधी सी बात है। क्यों मैं कह रहा हूँ, क्योंकि जोन सी भी टीम यहाँ पर पहले बैटिंग करती है उसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि मुकाबला जीतने वाली है, क्योंकि दोनों मुकाबले जो लंदन पर अभी तक हुए हैं वो पहले बैटिंग करने वाली टीम ही जीती है, डिफेंड कर पा रही है टीम्स और स्पिनर्स बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं, तो उस हिसाब से आपको देखकर चलना है। क्विंटन डिकॉक, जे इंग्लिश बहुत बढ़िया पिक है। फिर उसके बाद जेम्स विंस आपके पास है, डेवन कॉनवे, आर विटले। अब जैसे मैंने आपको बताया, देखो आर विटले तक के प्लेयर्स तभी इंपॉर्टेंट हैं। देखो आर विटले तब भी इंपॉर्टेंट है, चाहे टीम पहले बैटिंग करे चाहे टीम पहले बॉलिंग करे, क्योंकि आर विटले पाँचवें नंबर पर आ रहा है, पाँचवें छठे नंबर का प्लेयर दोनों ही इनिंग्स में इंपॉर्टेंट है इस मुकाबले में। यहाँ पर आपके पास जेम्स विंस, डेवन कॉनवे को आप ड्रॉप नहीं कर पाओगे, जैसे मैंने आपको बताया, क्योंकि ये प्लेयर्स की फॉर्म बहुत बढ़िया है और इनके पॉइंट्स इतने तगड़े हैं ना कि कोई भी प्लेयर इन्हें ड्रॉप नहीं करना चाहेगा। तो उस हिसाब से तो ये चार प्लेयर तो आपके पास ऐसे हो जाएंगे कि आपको लेने ही लेने पड़ेंगे। क्विंटन डिकॉक तभी मैं कह रहा हूँ, अगर एल एन एस की टीम पहले बैटिंग कर जाती है ना, क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप कर दो, जे इंग्लिश को पिक कर लो, आपकी टीम थोड़ी सी ज़्यादा और स्टेबल बन जाएगी। मोहम्मद नबी, यहाँ पर आपको ध्यान देना है ज़्यादा कि आप किन प्लेयर्स को पिक करने वाले हो लंदन स्पिरिट के, क्योंकि स्पिनर्स आपके पास ज़्यादा होने चाहिए, मतलब होने ही चाहिए। फिर उसके बाद यहाँ पर ना एक क्रिस जॉर्डन का बहुत बढ़िया ऑप्शन है, और अगर कहीं इसकी टीम पहले बॉलिंग कर जाती है ना तो फिर क्रिस जॉर्डन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो इस वजह से क्रिस जॉर्डन पिछले मुकाबले में भी मैन ऑफ द मैच रहा, सत्रह रन की पारी खेली, बहुत इंपॉर्टेंट पारी खेली, तभी ये मुकाबला जीते हैं पिछला वाला। उसके बाद लियम डॉसन, जिसके ऊपर किसी का भी ध्यान नहीं है, इस प्लेयर को पक्का पिक करना। अगर इनके पास कोई एक्स्ट्रा स्पिनर नहीं है तो लियम डॉसन के ऊपर बहुत ज़्यादा दारोमदार रहने वाला है। जे लिंटन एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, बहुत बढ़िया बॉलर, आपको जो हर एक मैच में बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जा रहा है। उसके बाद अगर आप देखो जी ग्रेटन, जी ग्रेटन कोई भी नहीं ट्राई कर रहा है, जी ग्रेटन को आप ट्राई कर सकते हो, एक फास्ट बॉलर, वही वाली बात है, कौन कब ये बैटिंग करता है। एम क्रेन स्पिनर आपके लिए बहुत तगड़ा स्पिनर है, बी क्लूगन तो वैसे ही फास्ट बॉलर है, और सी वुड भी आपके लिए फास्ट बॉलर है। तो यहाँ पर स्पिनर्स ढूंढ ढूंढ कर लेने हैं हमें कि भैया कितने स्पिनर हैं। अगर ट्राई करो कि भैया सारे के सारे स्पिनर्स ले लो, क्योंकि स्पिनर्स दोनों मतलब पहले इनिंग में बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं, दूसरी इनिंग में बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं। उसके बाद बैट्स बॉलर्स के ऊपर ध्यान दो कि भैया मुझे कौन सा फास्ट बॉलर रखना। फास्ट बॉलर्स हम तभी ध्यान देंगे कि यहाँ पर टॉस के बाद क्या होता है कि कौन सी टीम पहले बॉलिंग करती है, कौन सी टीम पहले बैटिंग करती है। सबसे पहली टीम की अगर आप बात करो, कैप्टेंसी जो यहाँ पर दे रखी है वो James Vince, vice captaincy Arwen Murphy, यहाँ पर अगर आप देखो तो डेनली और मॉर्गन, डेवन कॉनवे, उसके बाद रॉसिंगटन आपके पास है, Quinton de Kock, Mohammad Nabi, Mohammad Amir, Chris Wood और जे लिंटन। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर आप बात करो, डेवन कॉनवे और यहाँ पर जेम्स विंस ज़्यादा कैप्टन वाइस कैप्टन, फिर उसके बाद क्विंटन डिकॉक, जे इंग्लिश, फिर उसके बाद अगर आप देखो तो इयन मॉर्गन, आर विटले, उसके बाद आर्विन डुसैन, आरविन मर्व्यू आपके पास है। फिर उसके बाद Colin de Grandhomme, T Mills, M Curran और जे लिंटन, पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।